कि अपने ङहर की दिवालों पर मिठी क बैड जाते हैं ऐसा करके में मिठी लेकर बैड जाती थी। मुझे जो भी अच्छा ही लगता था, जो पेड बना लिया, मोर बना लिया, घोड़ा बना लिया, जब साधी होती थी तो मैंने हल्दी का चितर बना लिया करती थी, ऐसे मुझे बसपन सही सोक है, मैंने अपने शुरू में मिटी कलर से खेलते कुदते, चितर मैंने बनाती र पर दिश करके थे उसी भारत भुवान के डारेक्टर थे और कलाकार भी थे तो पहली बार उससे मेरी मुलाखात हुई मैं तो जानती नहीं थी अपने गाउं से आई मजदुरी करने के लिए पहली बार उनसे मिली में और वो पूछने लगे वो ले आप कहां से हो क्या समाज ह और अपके गाउं में केसे साधी होती है किस देवी देवता को मानते हो केसे पूजा होती हो तो पहली बार निकल के आये थे मैं हिंदी नहीं समझती थी तो मैंने धीरे धीरे फिरे थोड़ा सा उनको समझानी की कोशिज करी और वो भी समझनी की कोशिज करी उन्होंने तो क कि इन लगले हम बजार से आपको रंग बुरूस लाकर देते हैं और एक शीर रोल लाकर देते हैं कागज का तो आप उसपे बना की दिखा ना जीयर कहा तोड़ा सा ऐसा लगा कि मैं केसे करके दूंगी केसे बना के दूंगी लेकिन मैंने वहां से बहारत हुआन से शुरुआत की मैं बहुत अच्छे से उनको बनाके दिये उनको बहुत पसण आए खूब अच्छा लगा उनको फिर 120-20 में मजदुरी करती गी मिन आप जाके ना ये पदम्षरी अवार्ड मिल रहा है मेरे परिवार को, मेरे अपने आपको और मेरे सारे गाउंवालों को बहुत खुस हो रहे हैं मैं बहुत इतने खुस हूँ कि मैं सोस भी ने सकते कि मैं इतना बढ़ावाड ले लूँ आज भी उनका असिरवात है मेरे साथ मैं बहुत लगे था अच्छे से अपने पेंटिंग को आगे बढ़ा रही हूं और देश विदेश भी मेरी पेंटिंग पहुच गई है मैं अमीरिका का भी आतरा कर ली मैंने अपने पेंटिंग लेके वहां उन लोगों को बहुत समझाया बहुत उन्होंने खरीदारी करी और अभी भी मेरी पेंटिंग बहुत देश में जाती है मैं बहुत पूस हूँ